जय जवान जय किसान का नारा तो आपने सुना ही होगा। जिस कदर सरहद पर एक जवान देश की रक्षा करता है, कुछ उसी तरह एक किसान खेत में मेहनत करता है, इसलिए दोनों का सम्मान किया जाता है। लेकिन एक ऐसा भी शख्स है जो 18 साल सरहद पर देश की सेवा में देने के बाद खेतों में भी मेहनत करके कमाल दिखा रहा है। दरअसल बागेश्वर जिले के अयारतोली गांव निवासी दीपक चंदोला ने 18 साल फौज में बिताने के बाद बंजर पड़ी जमीनों को आबाद करने का काम किया है। उन्हें फौज से पारिवारिक कारणों के कारण जल्दी Retire होके घर आना पड़ा, लेकिन उनकी मेहनत जारी रही। संसाधनों की कमी के चलते उन्हें खेती करने में बहुत सी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। उन्होंने परिस्थितियों के आगे घुटने टेकने की बजाय उनसे लड़ना सही समझा। उनकी मेहनत अब रंग लाती नजर आती है। गरुड़ विकासखंड के यारतोली गांव के फौजी सैनिक जब फौज से Retire होकर अपने गांव आए तब उनके सारे खेत बंजर पड़े थे। फिर उन्होंने मेहनत शुरू की और उन खेतों को आबाद कर दिखाया। आज उन खेतों में कई तरह की सब्जियां भी उगती हैं। दीपक चंदोला ने उन लोगों के लिए भी मिसाल खड़ी की है जो रोजगार के सिलसिले में गांव से पलायन कर चुके हैं। दीपक की मेहनत पर पानी फेरने कई बार जंगली जानवर भी आते हैं, लेकिन दीपक ने उन जानवरों को रोकने के लिए कई व्यवस्था बनाई हुई हैं। गांव में सुअर और बंदरों की इतनी तादाद है कि सिर्फ एक घंटे में ये जानवर हरे भरे खेतों को साफ कर सकते हैं।
बीच में मैंने देखा यहाँ जंगली सुअर मेरे से पंद्रह मीटर नीचे उसने खोदना शुरू कर दिया।
हम्म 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 हम्म
तब फिर मैं ये आजीविका वालों से, भाई लोगों से रिक्वेस्ट करके फिर मैंने ये जाली मंगवाई। पांच बंडल जाली मैंने पूरी अपनी, हाँ तारबाड़, तब से सुअर वहीं पे स्टॉप हो गया और सुअर आगे नहीं बढ़ा।
तार बाड़ करवाए।
और फिर नीचे को तो चलो जंगल है, वहाँ जो करता है ठीक है, अब यहाँ पे तो पूरी सब्जी को नुकसान कर देगा।
हम्म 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 हम्म
तो मतलब ये सुअर और बंदरों वाली समस्या यहाँ पे बहुत ज़्यादा है।
दीपक ने डेढ़ सौ नाली जमीन में Organic सब्जियों का काम शुरू किया है। आपको बता दें कि दीपक ने मुर्गी पालन और मधुमक्खी पालन का उद्योग भी शुरू किया है, जो कि उनके लिए काफी फायदेमंद साबित हो रहा है। दीपक ने खेतों में कुछ औषधीय पौधे भी लगाए हैं। गरुड़ विकासखंड में दीपक की सब्जियों की डिमांड काफी बढ़ गई है, जो कि उनकी आय का एक अन्य स्रोत भी बन चुका है। दीपक इस कारोबार को लगातार आगे बढ़ाते जा रहे हैं। फिलहाल वो बेमौसमी सब्जी, तेजपात, रीठा, आंवला, माल्टा, नारंगी जैसे खाद्य पदार्थों का उत्पादन करते हैं। उनका यूं मेहनत करना गांव वालों के लिए भी प्रेरणा बन रहा है, जिससे कि लोगों का पलायन करने के बजाय खेती करने का मन बन रहा है। अब आप सुनिए कि दीपक चंदोला ने कैसे इस Organic खेती की शुरुआत की और कैसे वो इतने आगे पहुंच गए।
बागेश्वर के दूरस्थ गांव में आज हम पहुंचे हैं और Army man के यहाँ पे कारनामे आपको दिखाएंगे। एक फौजी बॉर्डर पे ही नहीं बल्कि ग्रामीण क्षेत्रों में विषम परिस्थितियों, जहाँ जंगली जानवरों का आतंक है, बंदरों का आतंक है, इसके बीच में उन्होंने अपने बंजर ज़मीन में कैसा कारनामा कर दिखाया है, उनसे मुलाकात करवाते हैं आपकी। हमारे साथ में हैं दीपक चंदोला जी।
बहुत स्वागत है सर Uttarakhand Tak में आपका।
हाँ नमस्कार पांडे जी।
सर आ, कैसे आपके मन में ये आया कि ये इतना, क्योंकि जंगली जानवरों का आतंक यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, बंदरों का आतंक है, इसके बीच में आपने खेती बाड़ी करने की कैसे सोची?
सर पांडे जी, जब मैं जैसे Retire आया, पहले तो कुछ समझ में नहीं आया मेरे कि क्या किया जाए। कुछ कारणों की वजह से हमें जल्दी आना पड़ा।
हम्म हम्म हम्म।
तो लेकिन जब घर आया, मैंने देखे यहाँ के हालात। जंगल है, शाम को जंगली जानवर भरा, दिन में बंदर, पूरे मतलब यहाँ पे पूरा गांव परेशान है। बंदरों की तादाद इतनी है, एक घंटे का उनको टाइम मिल जाए तो समझो सब चौपट करके छोड़ देंगे।
हम्म
परसों बीच में मैं गांव में भी गया था तो लोग बहुत परेशान हैं।
हम्म हम्म
अब मैंने क्या, फिर जैसे यहाँ पे पूरा बंजर था मेरा, तो मैंने कहा चलो पहले Organic देखते हैं एक बार, क्योंकि जो हम बाज़ार का खा रहे हैं,
हम्म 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 रासायनिक है पूरा।
हाँ पता नहीं कब से पैक है और सब्जी में कौन सा इंजेक्शन लग के आ रहा है हमें ये पता नहीं है। तो तब हमने कहा कि चलो हम एक बार ट्रायल लेते हैं यहाँ पे, अगर और Organic सब्जी हो जाए तो ट्रायल लिया। धीरे धीरे स्टेप वाइज स्टेप एक काम किया, उसमें थोड़ा हौसला मिला, तो फिर मैंने दूसरा ये पोल्ट्री का काम शुरू किया।
तो बंदरों वगैरह को कैसे रोका आपने?
बंदर पांडे जी, बंदरों के लिए तो पहले मैंने दो खूंखार कुत्ते मंगाए
जी जी जी।
और दिन भर जैसे मैं अभी मेरे पिताजी एक्सपायर हो गए हैं तो दिन भर वो बरामदे में बैठे रहते थे। जैसे बंदर आ गए फिर वो हल्ला करेंगे, बंदर आ गए, फिर कुत्ते भी गए पीछे से, फिर हम हमें भी जाना है, तब जाके वो बंदर भागेंगे।
हम्म हम्म
ऐसा तो नहीं है एक आदमी से वो भग जाएं।
हम्म
और ख़ास तौर पे महिलाओं को देख के बंदरों में कोई दहशत नहीं है।
हम्म हम्म
हाँ, पुरुष को देख के थोड़ा सा वो डरते हैं, वो भी हाथ में कोई ना कोई हथियार होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म
और बीच में मैंने देखा यहाँ जंगली सुअर मेरे से पंद्रह मीटर नीचे उसने खोदना शुरू कर दिया।
हम्म हम्म हम्म
तब फिर मैं ये आजीविका वालों से, भाई लोगों से रिक्वेस्ट करके फिर मैंने ये जाली मंगवाई। पांच बंडल जाली मैंने पूरी अपनी, हाँ तारबाड़, तब से सुअर वहीं पे स्टॉप हो गया और सुअर आगे नहीं बढ़ा।
तार बाड़ करवाए।
और फिर नीचे को तो चलो जंगल है, वहाँ जो करता है ठीक है, अब यहाँ पे तो पूरी सब्जी को नुकसान कर देगा।
हम्म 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 हम्म
तो मतलब ये सुअर और बंदरों वाली समस्या यहाँ पे बहुत ज़्यादा है।
हम्म हम्म
अब चलो मैं तो जैसे भी है, मेरी वाइफ है, हेल्प करती है, लेकिन जिसका घर पे देखने वाला नहीं है उसके लिए बहुत मुश्किल है।
हम्म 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 हम्म
अगर जैसे बंदरों और ये जंगली सुअर से निजात मिल जाए तो जैसे मैं यहाँ पे शुरू कर रहा हूँ अभी, जैसे काफ़ी डिमांड है, कुछ लोग तो घर ही पे आके ले आते हैं सब्जी, कुछ दुकानदारों से मेरा वो है कि सब्जी भिजवा दी, बस बाद में वो पेमेंट भेज देते हैं।
हम्म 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 जी जी। हम्म हम्म
मतलब जो भी है अपना एक रूटीन चला है।
हम्म हम्म इस सीजन में कौन कौन सी सब्जी आपने बेची?
मतलब ये इसमें मैंने बेची पांडे जी अभी लौकी, कद्दू, देसी कद्दू और शिमला मिर्च, तुरई, भिंडी, और करेला तो चलो एक छोटी बेल है वो अपने लिए।
मुर्गी पालन और मधुमक्खी पालन का भी आपने किया है।
हाँ। मुर्गी पालन भी मेरे को अभी दो तीन लोट तो ये चौथा लोट है मेरा।
हम्म हम्म
तो अभी थोड़ा सा इस बार थोड़ा सा मेरे को लगा कि यार थोड़ा दिक्कत आ रही है इस भी शायद बीज में कोई वो हो।
हम्म हम्म
लेकिन इससे पहले जो तीन लोट निकाले बहुत अच्छा मतलब उसमें मेरे को लगा यार कि ये काम हो सकता है तो <clears throat> और आगे बढ़ाना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
लेकिन ये है पांडे जी लगना पड़ेगा।
हम्म हम्म
सुबह से सुबह पाँच बजे उठो शाम को फिर वही ये, ये होता है कि कमरे में जाने तक अंधेरा हो जाता है।
हम्म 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 बहुत कठिन मेहनत है बहुत।
और हाँ मेहनत है मेहनत तो बहुत है। और जैसे मौन पालन है मैं हर साल एक पेटी बढ़ा रहा हूँ हर साल।
जी जी। हम्म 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 हम्म
अभी ये चौथा साल है चार पेटियाँ मेरे पास हैं।
हम्म हम्म
और तो जैसे शहद निकल गया अपने घर के यूज़ का भी हो जाता है कोई ज़रूरतमंद है तो दवा के उसमें भी इस्तेमाल होता है ये।
हम्म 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 हम्म
तो मतलब ठीक ही है मधुमक्खी पालन भी जैसे मैं और सोच रहा हूँ अभी मैंने आठ बक्से और मंगा रखे हैं रखे हैं मैंने अपने पास।
हम्म हम्म
तो जैसे जैसे मधुमक्खियाँ मेरे को मिलते रहेंगे मैं उसमें डालते रहूँगा। मतलब।
तो आपने देखा ऐसी विषम भौगोलिक परिस्थिति जहाँ जंगली जानवरों का लगातार आतंक है, इन सब के बीच चंदोला जी ने इतना अच्छा कारनामा करके दिखाया है। लगातार सब्जी उत्पादन यहाँ पे कर रहे हैं और यहाँ से पलायन करने वाले जो कर चुके हैं ग्रामीण, उनको भी एक संदेश उनने दिया है कि कैसे यहाँ पे काम किया जा सकता है। बागेश्वर से जगदीश पांडे, Uttarakhand Tak.